मित्रो, कविता मंजरी श्रिंखला में आपका स्वागत है। प्रकृती प्रेमी कवी सुमित्रा नंदन पंत का जन्म उत्तरा खंड के अलमोडा के प्राकृतिक सौंदरे से भरपूर कौसानी में सन उन्निस सौ में हुआ। कविता लिखने की प्रिर्णा पंत जी को सर्व प्रथम प्रकृती से ही मिली। लगभग छे साथ वर्ष की आयू से ही पंत जी ने लिखना आरंभ किया। उन्ही के शब्दों में कविता का अर्थ संगीत था और इस संगीत के लालच से ही अपनी तुष्टी के लिए कविताएं अथवा तुखबंधिया करने लगा था। उन दिनों मानस में प्रकृती सौंदर्य और काव्वे संगीत दिन भर छाया रहता था। उसी आवेश में मैंने अवर्ष कविता लिखी होगी। ठीक से लिखने का प्रयत्न मैंने अल्मोडा आने पर लगभग तेरहां वर्ष पूरा होने पर किया होगा। मित्रो, सुमित्रा नंदन पंत की प्रमुख का व्वे कृतियां हैं वीण, ग्रंथी, गुन्जन, ग्राम्या, युगांत, स्वर्ण किरं, स्वर्ण धूली, कला और भूरहा चांद, लोकायतन, चिदंबरा, सत्यकाम और रश्मी बंध आदी। सुमित्रा नंदन पंत को उनकी कविताओं के लिए अनेख पुरसकारों, जैसे साहित्य अकादमी पुरसकार, सोवियत लांड नहरु पुरसकार और ज्यानपीट पुरसकार से सम्मानित किया गया। सन 1977 में इस प्रकृती सौंदर्य प्रेमी कवी का निधन हुआ। तो आई सुनते हैं रश्मी बंध से उनकी कविता परवत प्रदेश में पावस। पावस्रितुथी परवत प्रदेश पलपल परिवर्तित प्रकृतिवेश मेखलाकार परवत अपार अपने सहस्त्र द्रिग सुमन फाड अवलोक रहा है बार-बार नीचे जल में निजमाहाकार। जिसके चरणों में पला ताल दरपन सा फैला है विशाल। गिरी का गौरव गाकर जरजर मर्द में नसनस उत्तेजित कर मोती की लड़ियों से सुन्दर जरते हैं जाग भरे निरजर। गिरिवर के उर से उठ उठ कर उच्चा कांक्षाओं से तरवर। हैं जाक रहे नीरव नभ पर अनिमेश अटल कुछ चिंता पर। उड़ गया अचानक लो भूधर फड़ का अपार पारद के पर रवशेश रह गए हैं निरजर हैं तूट पड़ा भूपर अंबर। धस गए धरा में सभय शाल उठ रहा धुआ जल गया ताल यों जलत यान में विचर विचर था इंद्र खेल का इंद्र जाल। पर्वत प्रदेश में पावस कविता में पंतजी ने पर्वती ये वातावरण का बहुत ही सुन्दर चित्रन किया हैं जिसके द्वारा शोता और पाठक मानसिक रूप से पर्वतों के सुन्दर दृश्यों का अनुभव कर सकें पाहाडों के सुन्दरे की छटा अनोखी और रोमांच कारी दिखाई देती हैं जो सदैव मन को मोह लेती हैं मित्रो हम पिकनिक के लिए पर्वतों वनों मैदाने क्षित्रों में जाते रहते हैं आपने भी कभी ना कभी पाहाडों का भ्रमन किया होगा तो आप भी अपने शब्दों में सुनाईए या बनाईए ना कोई अच्छे सी कविता कर दो दो याओने लो आपने जाते हैं